अगर मैं आपसे कहूं कि बताइए एडजेक्टिव और एडवर्ब के बीच में क्या डिफरेंस है, तो अक्सर स्टूडेंट के दिमाग में क्वेश्चन आता है सर ये तो थोड़ा कंफ्यूजिंग है, कॉम्प्लिकेटिव है। और अगर यहां पर एक एक्सरसाइज मैं आपको दे दूं कि बताइए my classmate is a blank person, nice person की nicely person, I can speak Spanish very good की वेरी वेल। तो आज के सेशन में मैं आपको दे रहा हूं करीब 20 के लगभग क्वेश्चंस जो कि बेस्ड है आपके एडजेक्टिव और एडवर्ब पर बेस्ड। लेकिन उससे पहले मैं आपको सारी चीज डिटेल एक्सप्लेन करूंगा, आपको एग्जैक्टली बताऊंगा कि एडजेक्टिव होता क्या है और एडवर्ब होता क्या है। एंड देन आफ्टर आपको ये सारे क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। लेट्स सी कितने स्टूडेंट सही करते हैं। चलिए करते हैं आज के सेशन को शुरू। Let's start the video. एक व्यूअर का कमेंट आया कि सर ये जो गुड और वेल है इनके बीच में क्या डिफरेंस है। तो भाई बता दूं मैं आपको कि गुड जो है वो आपका एडजेक्टिव है और वेल जो है वो आपका एडवर्ब है। आज आपको एक शॉर्ट वीडियो में, छोटे से वीडियो में आपको बताने वाला हूं मैं एडजेक्टिव और एडवर्ब के बीच में अंतर और इनको कैसे प्रैक्टिकली यूज करना है। साथ ही आपको दूंगा मैं एक्सरसाइज जहां पर आपको एडजेक्टिव और एडवर्ब से फील करना है कि सही क्या आएगा। तो भाई देखिए, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं एडजेक्टिव और एडवर्ब्स की। तो एडजेक्टिव्स होते क्या हैं? एडजेक्टिव्स जो होते हैं इनको डिस्क्राइबिंग वर्ड्स भी कहते हैं। मैंने एक ट्रिक पर बेस्ड एक शॉर्ट वीडियो बनाया था जिसमें बताया था कि एडजेक्टिव वे शब्द होते हैं जिसमें कैसा से आंसर मिलता है। अगर मैं आपसे पूछूं कि एक लड़का है वो कैसा है, तो आपने कहा लड़का स्मार्ट है, लड़का इंटेलिजेंट है, लड़का शार्प है, लड़का डल है, लड़का क्रिएटिव है, लड़का एक्स्ट्रॉर्डिनरी। तो ये सारे के सारे वर्ड्स जो मैंने लिखे, लड़का ऑनेस्ट है, लड़का लॉयल है, तो कैसा से जो आंसर मिला ना भाई वो आपका होता है एडजेक्टिव। बात करते हैं एडवर्ब की। तो एडवर्ब मतलब किस मैनर में काम हुआ है, किस तरीके से काम हुआ है। अगर किसी ने किसी बात को बहुत अच्छे से कहा तो उसने कैसे बोला, तो आपने बोला अच्छे से बोला, तो आप बोलेंगे वेल, ठीक है। लेकिन लड़का कैसा है, तो लड़का अच्छा है, अच्छे को कहेंगे गुड, लेकिन अच्छे से बोला तो आप बोलेंगे he spoke very well, he spoke well. कभी भी ये नहीं आप कहोगे ही स्पोक गुड। अगर आप कहोगे he spoke good, it is going to be wrong भाई, क्योंकि आपका जो गुड है वो आपका एडजेक्टिव है और स्पीक आपकी एक वर्ब है। और याद रखिएगा किसी भी वर्ब के बाद में आपको लगानी होती है एडवर्ब। कम ऑन, किसी भी वर्ब के बाद में लगानी होती है आपको एडवर्ब। जिसे मैंने कहा वो दौड़ रहा है, तो आप इंग्लिश में कहोगे ही इज रनिंग। देखिएगा आपने कहा कि वह दौड़ रहा है मतलब ही इज रनिंग. अब वो कैसे दौड़ रहा है, तो आपने कहा स्लोली दौड़ रहा है, तो ये जो वर्ड स्लोली है ये आपका क्या है भाई, एडवर्ब है। और यहां पर ये जो रनिंग है, this running is actually a verb. लेकिन जब बात करते हैं हम लोग एडजेक्टिव की, तो मैंने कहा कैसा लड़का, तो आपने कहा स्लो है, he is a slow boy, he is a smart boy. तो अगर वो स्मार्ट बॉय है तो उसने कैसे आंसर किया, तो आप कहेंगे ही आंसर्ड।
He answered smartly, मतलब उसने अपनी स्मार्टनेस को दिखाते हुए स्मार्टली आंसर किया। तो स्मार्ट से बना है स्मार्टली, इंटेलिजेंट से बना है इंटेलिजेंटली, शार्प से बना है शार्पली, डल से बना है डली नहीं होता, राइट, इसका एडवर्ब नहीं बनता। क्रिएटिव से बना है क्रिएटिवली, ऑनेस्ट से बना है ऑनेस्टली, और लॉयल से बना है, लॉयल से भी एल वाई नहीं उसमें लगाते हैं हम लोग, और गुड से बना है वेल। तो देखो होता क्या है, कोई जरूरी नहीं है कि आप हर एडजेक्टिव के लास्ट में एल वाई लगाकर एडवर्ब बना दें। वैसे तो क्या होता है भाई, ज्यादातर केसेस में याद रखिएगा, ज्यादातर केसेस में याद रखिएगा कि एडवर्ब का फॉर्मूला ये है कि adverb is equal to adjective plus L Y. Come on, adjective plus L Y. देखो हमारे पास इसकी एक लिस्ट भी है, मैं आपको लिस्ट शो अप करता हूं। Now you can see on the board guys, adjective का जो फॉर्मूला है वो क्या आ रहा है, एडजेक्टिव का जो फॉर्मूला आ रहा है आप देख सकते हैं वो आ रहा है आपका adjective plus L Y is equal to adverb. मतलब ये फॉर्मूला हो जाता है किसका, एडवर्ब का। अब ये एडजेक्टिव लिखा हुआ है, क्लेवर में एल वाई लगाया तो क्या बना, क्लेवरली, है ना। वाइज में एल वाई लगाया तो क्या बना, वाइजली। काइंड में एल वाई लगाया तो क्या बना, काइंडली। फुलिश में एल वाई लगाया तो क्या बना, फुलिशली। क्विक में एल वाई लगाया तो क्या बना, क्विकली। तो ये जो वर्ड है ना, सारे के सारे शुरू के वर्ड, ये सब आपके एडजेक्टिव है। और जब एडजेक्टिव में एल वाई लग जाता है, कम ऑन, जब एडजेक्टिव में एल वाई लग जाता है तो भाई वो बन जाता है एडवर्ब। अब आपको देखना है, जब आप इसका सेंटेंस बनाओगे तो आप बनाओगे he is a clever boy. याद रखिएगा, अगर मैं यहां बॉय लिख रहा हूं तो ही आर्टिकल ए लगाना है। अगर मैं बोलूं कि वह क्लेवर है तो आपको यह नहीं बोलना है कि ही इज अ क्लेवर, ये गलत हो जाएगा, क्योंकि जब कोई एडजेक्टिव अकेला आता है तो इसके आगे कोई आर्टिकल नहीं लगाते हम लोग। लेकिन एडजेक्टिव जो है अगर वो नाउन के द्वारा फॉलो होता है, अगर उसके बाद में नाउन लगता है तो फिर आप उसके आगे आर्टिकल लगा सकते हैं। इसलिए याद रखना है, ही इज अ क्लेवर नहीं होगा, ही इज क्लेवर। लेकिन अगर उसमें आपने बॉय लगा दिया तो आप बोलेंगे he is a clever boy. तो ये छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट है लैंग्वेज के, बहुत प्यारे हैं, बहुत शानदार हैं, इनको आप बिल्कुल यूज करें आप लोग अच्छे से। तो क्लेवर से बना है क्लेवरली, और भी काफी सारे इसमें दिए हैं। मैं चाहता हूं कि आप इनको समझें, इनके यूजेस को समझें, किस तरीके से वर्क कर रहे हैं। देखिए टोटल आपको यहां पर हम लोगों ने करीब, देखिए नीचे और भी दिए हुए हैं, थर्टी के लगभग दिए हैं आपको, ठीक है। स्पीड से बना है स्पीडली, पावरफुल से बना है पावरफुली, क्रेजी से बना है क्रेजीली, कंटिन्यूअस से बना है कंटिन्यूअसली, इकोनॉमिक से बना है इकोनॉमिकली, बेसिक से बना है बेसिकली, जेंटल से बना है जेंटली, है ना, टेरिबल से बना है टेरिबली, प्रोबेबली प्रोबेबल से बना है प्रोबेबली, है ना, चीप से बना है चीपली। तो एक बार आप क्या करें, इन सारा कुछ जितने भी वर्ड्स आपको दिए हैं इनको एक बार अच्छे से प्रैक्टिस कर लें। ये ज्यादातर ऐसे हैं जिनके लास्ट में एल वाई लगता है। अब होता क्या है कि कुछ ऐसे भी होते हैं जिनके लास्ट में एल वाई नहीं लगता है, जो पूरी तरह से चेंज हो जाते हैं। जैसे यहां पर होगा गुड और एडवर्ब में हो जाता है वो वेल।
अब ये तो पूरी तरह से बदल गया। अब यहां पर करना क्या है, हमको ये याद रखना है कि भाई ये गुड जो है आप लोगों का एडजेक्टिव है और वेल जो है ये आपका एडवर्ब है, जिसको आपको वर्ब के बाद लगाना है, राइट। अब मैं एक छोटी सी आपको एक्सरसाइज देता हूं, उस एक्सरसाइज में आपको प्रैक्टिकली हम लोग सॉल्व करेंगे और देखेंगे कि वहां पर एडजेक्टिव फिट होगा कि एडवर्ब फिट होगा। आपको सारी चीजें डिटेल में क्लियर हो जाएंगी। चलिए करते हैं शुरू। नाउ स्टूडेंट्स, यहां पर देखो एक एक्सरसाइज आपके लिए लेकर आया हूं। अब इनमें आपको दो ऑप्शंस दिए, एक दिया नाइस और दूसरा दिया नाइसली। एक आपको दिया एडजेक्टिव और दूसरा दिया है आपको एडवर्ब। अब आपको फील करना है blanks. Let's see, my classmate is a blank person. अब पर्सन यहां पर आपको दिया है नाउन और नाउन के आगे आता है एडजेक्टिव, मतलब कि आएगा नाइस पर्सन। कम ऑन, ठीक है, नाइसली नहीं आएगा। नाइसली कब आता है? जब आप, अ, कहते हैं कि she behaved nicely, she behaved nice नहीं होगा, she behaved nicely ऐसे। I can speak Spanish very well, सुनने में ही लग रहा है कि भाई वेल आना चाहिए क्योंकि स्पेनिश वेरी वेल, आप बात स्पीक ही कर रहे हो तो मतलब कैसे स्पेनिश बोल, अ, बोल सकता हूं मैं, बहुत अच्छे से स्पेनिश बोल सकता हूं मैं, that is. तो ये हो गया आपका। The next we have Katrina took a painting class. Katrina ने कौन सी क्लास ली? पेंटिंग क्लास ली। So she can paint blank pictures, beautiful pictures की beautifully pictures. Come on, she can paint picture है, मतलब यहां पर एडजेक्टिव आएगा। The right answer will be beautiful. मैं चाहता हूं पहले आप लोग खुद सॉल्व कर लें, अब इसका स्क्रीनशॉट लें, खुद सॉल्व करें और उसके बाद फिर सेशन को देखें कि मैं कौन-कौन से आंसर्स बता रहा हूं, कितने आंसर्स आपके सही जा रहे हैं। The next we have Mister Smith looked blank at me. अब मिस्टर स्मिथ ने मुझे देखा, लुक। अब मिस्टर स्मिथ ने मुझे कैसे देखा होगा? एंग्री देखा होगा कि एंग्रीली देखा होगा? ऑब्वियसली अगर मिस-, मिस्टर स्मिथ आपको देखेंगे तो गुस्से से देखेंगे और गुस्से से देखने के लिए यूज होगा एंग्रीली, राइट। लेकिन अगर कोई व्यक्ति गुस्से में दिखाई दे रहा है तो आप कहोगे you are looking angry, you are looking angry today, आज आप गुस्से में दिखाई दे रहे हो तो वहां एंग्री बोलेंगे। But you are looking me angrily, लेकिन आप मुझे देख रहे हो गुस्से से, तो ऐसी सिचुएशन में वहां पर एंग्रीली आएगा। So the right answer will be adverb, जो आपको लिखना है एंग्रीली, और एंग्री में वाई को हटाकर I L Y हम लोगों ने लगाया, तो ये थोड़ा ध्यान दीजिएगा आप लोग। The next we have of course I was blank when I got an A plus on the exam. अब आप देखो of course I was happily तो हो ही नहीं सकता, जब कोई व्यक्ति को ए प्लस एग्जाम में मिलेगा तो ऑफकोर्स वो क्या होगा, हैप्पी होगा, हैप्पीली थोड़ी ना होगा भाई। So the right answer will be happy. The next, the music is too blank, please turn it down. अब जब भी आपको याद रखना है स्टूडेंट टू आया है मतलब एडजेक्टिव आता है टू के बाद में, तो आपको याद रखना है म्यूजिक कैसा है, बहुत ज्यादा लाउड है, ठीक है। प्लीज टर्न इट डाउन, कृपया इसको टर्न डाउन कर दो, तो लाउडली नहीं करना आपको, लाउड करना। The right answer will be loud. The next we have my friends all tell me that I sing blank bad या बैडली। तो अब आपको देखना है कि यहां पर लिखा है सिंग गाना, और गाने किस मैनर में करता है, बुरे मैनर में, मतलब badly. The right answer will be badly. The next we have the thief blank took the money and walked out the door quite quietly. बताइए क्या होना चाहिए? तो भाई चोर ने जो है पैसे चोरी से लिए और दरवाजे से बाहर चला गया, तो भाई the right answer will be क्वाइटली, क्योंकि यहां पर आप बात कर रहे हो एडवर्ब की, किस मैनर में पैसे लिए, बहुत एकदम शांति से, पता ही नहीं चलने दिए कि उसने पैसे चुराए हैं और धीरे से निकल लिया भाई। The next we have the cat waited blank for the mouse to come out of the hole. अब साइलेंट आना चाहिए कि साइलेंटली आना चाहिए? ऑफ कोर्स अगर बिल्ली वेट कर रही है तो साइलेंटली वेट करेगी, है ना, तो साइलेंटली वेट करेगी मतलब क्या आएगा आपका, एडवर्ब आएगा। सो गाइज आप देख सकते हैं कि ये जो क्वेश्चंस नाइन हम लोगों ने अभी सॉल्व किए हैं, मैं उम्मीद करता हूं आप सबको समझ में आएंगे। अभी और भी काफी सारे क्वेश्चंस हमने इसमें लिस्ट में दिए हैं, तो सारे तो हम लोग सॉल्व नहीं करेंगे क्योंकि वीडियो बहुत ज्यादा लेंदी हो जाएगा। तो मैं चाहूंगा कि आप लोग इन क्वेश्चंस को आंसर करें और मुझे कमेंट करके इसके आंसर्स बताएं कि आप लोग इसके आंसर्स जो है कैसे करते हैं। चलिए मैं आपको यहां तक तो बता ही देता हूं, इसके बाद मैं लिस्ट आपको शो अप कर दूंगा। So let's see, the cat waited ये हो गया था हमारा, इसमें साइलेंटली आएगा। My cousin always walk walks very, अब देखो वॉक वेरी, वॉक के बाद में क्या लगाना है आपको, ऑफ कोर्स आपको क्विकली लगाना होगा, क्योंकि भाई वॉक जो है आपकी वर्ब है और इसके बाद आपको क्या लगाना है, एलवा लगाना, तो क्विकली हो जाएगा। ऐसे देखो the work that my boss gave me, जो वर्क मेरे बॉस ने मुझे दिया, ब्लैंक वाज इजी। अब इजी आएगा कि इजीली आएगा, you know it's little bit tough. तो भाई इसको समझने के लिए मैं चाहता हूं कि आप जो है थोड़ा दिमाग लगाएं। वर्क कैसा था, तो भाई इजी था, ये लो। बाकी के क्वेश्चंस आप खुद सॉल्व करेंगे, राइट। और मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को सेशन अच्छा लगा होगा। बिल्कुल कमेंट करके आप मुझे बताएं कि कैसा आपको सेशन लगा है। बाकी के सारे क्वेश्चंस आपको कमेंट करके मुझे बताने हैं कि आपने इनके आंसर्स क्या किए हैं। चलिए स्टूडेंट, मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में कुछ ऑथेंटिक कंटेंट के साथ में। तब तक tata bye, have a good day.